साश की स्कूल की बिल्डिंग जजर होने के कारण तिरपाल के नीचे पढ़ने को स्कूली बच्चे मजबूर हैं तिरपाल के नीचे क्लास लगने की शिकायत करने पर उच्च अधिकारियों का कहना है कि जब तक स्कूली बिल्डिंग 30 साल की नहीं होगी तब तक उसे सरकार शिक्षा के छेत्र में बड़े काम करने का दावा करती है वहीं जमीनी हकीकत तो कुछ और ही नज़रा रही है सरकारी स्कूल से जुड़ा यह मामला प्रात्मिक शाला बच्टोला का है यहां स्कूल बिल्दिंग की स्थिति काफी दैनिये हैं आप वीडियो में साफ फर्वरी से तिरपाल लगा कर बच्चों को पढ़ाया जा रहा है इस मामले की शिकायत अब उच्छ अधिकारियों से की गई है तो उन्होंने कहा है कि जब तक स्कूल की बिल्दिंग 30 साल की नहीं हो जाती तब तक नई बिल्दिंग नहीं बन सकती यह फर्वरी से हैं फर् जब तक स्कूल जब लगी तब मैं यह मुत्धा उठाय था तब मैंने जब मुद्धा उठाया तब जाके यह बनो के हां लगा रहे थे स्कूल उसके बाद पिर बैका यहांपर जिर्पाल लगा के जब देखा तो मुझे लगा कि यह गलत है यहांकि अपने सल्वार पेट्रोल में अपने स्कूल नहीं है तो गलत हमारे बच्चे आप कहां से करेंगे अगर हम सिख्षी थोंगे तब इतना बच्चे सिख्षी हो तो यार अजय, लोकिट वड़ाइड हम इस उमर में ऐसे रहेंगे क्या? बिल्कुल रहेंगे? अगर पापा जैसे सही प्लाइनिंग की तो जैसे की? मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलाइसी के जीवन अक्षे में जो दे रहा है इमीडियेट और गारंटिड अन्यूटी अट रेगुलर इंट्रिवल्स सिंदिगी पर के लिए पर हमें तो इस एच तक वेट करना पड़ेगा ना? बिल्कुल ने, हमने तो अभी इन्वेस्ट किया है एलाइसी के न्यूट जीवन शांती में जो हमें देगा डिफर्ड अन्यूटी मतलब कुछ साल बात से रेगुलर इंकम आईसी एलाइसी एलाइसी के एन्यूटी प्लान्स दिद एन्यूटी ऑप्शिन्स और नियमित इंकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी एलाइसी हर पल आपके साथ वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लिश हम करते हैं सत्य का अनवेशा तखल नियूज आपके हथ में आप देख रहे हैं तखल नियूज